नमस्कार किसान भाईयों स्वागत है आपका चैनल गरी आकास पे किसान भाईयों हमारे पूरवज पिछले कई हजारों सालों से खेती करते हुए आ रहे हैं और वो अपने समय में ऐसी फफले लगाते थे ऐसे अनाज खाते थे जो कि आज के दिन पे देखने को नहीं मिलते हैं तो आज किस वीडियों में आपको एक ऐसी प्राचीन फफल के बारे में जानकारी देने वाला हूँ जो कि कम समय में कम लगत में तयार भी हो जाती है जिसके कि कई सारे हेल्थ बेनीफिट भी हैं तो यह जो फफल आपको इसक्रिन पर रिखाई दे रही है इसको आपके यहां क्या कहा जाता है कुछ लोग कह रहे होंगे हमारे हैं इसको चेना कहा जाता है कुछ लोग कहते होंगे इसको हमारे हैं चीना कहा जाता है कुछ लोगों के यहाँ इसको जेठी सावा कहा जाता है, कुछ लोगों के यहाँ इसको पुनरवा कहा जाता है, हमारे देश में बहुत सारी बोली हैं, बहुत सारी भासाइं हैं, उन भासाओं में इसको अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जो इसका इंटरनेशनल नाम है यानि जो इसका अंग्रेजी नाम है वो है प्रोसो मिलेट किसान भी इस वीडियो में हम इसको प्रोसो मिलेट ही कहेंगे क्योंकि ये इसका इंटरनेशनल नाम है इसके खेती चीन में पिछले 7000 सालों से की जाती है और आज के सेमें इसके जो खेती है भारत, रूस, यूक्रे मद्धेशिया, तूर्की, रूमानिया जैसे खेतों में बड़े पैमाने पर की जाती है इसके पीछे का रीजन है कि कम साय में तयार हो जाती है बिना किसी जादा खाद, बिना किसी जादा सिंचाई के और ये वो इसको भी खा सकते हैं वो लोग इनकों की गेहूं खाने से वो भी इसको खा सकते हैं और इसके कई सारे हेल्थ बेनिफिट हैं तो आज की इस वीडियो में हम इसके बारे में संपूर जानकारी जानने वाले हैं जैसे मिलिट के लिए उप्युक्त मिट्टी, खेत की तैयारी, बीच अदर और उप्चार, बुआई का सही तरीका, बु कर लिजिएगा, क्योंकि खेती बाड़े एसी महत्तपूर्ण वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ, चलिए, शुरू करते हैं, किसान भाईयों, इसकी खेती आप हर तरह की मिट्टियों में कर सकते हैं, अच्छी से अच्छी और खराब से खराब, यानि अगर जो पोसक तत्त हैं, वो अच्छी मात्रा में होनी चाहिए, खेत की तयारी के लिए आपको एक से दो जुताई कर लेनी है, सो से डिर्ण से कुनितल गोबर की खाट डाल देनी है, फिर दो से तीन जुताई यवर कर देनी है, उसके बाद क्यारी बना लेनी है, आपको जो खे जो खेती हमारे यहां साल में दो बार की जाती है, जो पहली बुगाई का समय होता है, गर्मी के लिए, वो इसकी बुगाई अपरेल के मध्य में की जाती है, आप आधे मार्च से आधे अपरेल में इसकी बुगाई असानी से कर सकते हैं, जबकि जो इसकी में बुगाई खरीप में की जाती है, उसके लिए आप जून से जुलाई तक इसकी बुगाई कर सकते हैं, अगर हम बात करें कि इसकी बुगाई का सही तरीका क्या है, तो कि सानभ जो प्रीसो मिलेट है इसकी बुगाई के समय आपको यह ध्यान रखना है कि आपको लाइन से लाइन की दूरी 25 cm और पौधे से पौधे की दूरी 10 cm रखना है ध्यान रखें अगर आप लाइन बुगाई करते हैं तो आपका जमाव भी अच्छा होता है कल्ले भी अच्छे नि तो आपकी जो फसल है वो खराब भी हो सकती है अगर हम इसमें खाद प्रबंधन की बात करें तो किसान भाईयों इसमें खाद की कोई बहुत ज़रूवत नहीं होती क्योंकि यह जो फसल है कम समय तयार हो जाती है तो आप बुगाई के समय के एकड़ में 20 kg यूरिया 15 kg DAP औ करके आप बुगाई कर दीजिए और 25 से 30 दिन बाद आपकी पहली सिंचाई करने जा रहे हो तेक एकड़ में 25 kg यूरिया और डाल दीजिए इसके अलाव आपको कोई और खाद डालने की जरूवत नहीं होती है सिंचाई इसमें काफे अदा महतकूर होती है अगर बरसात में पहले सिंचाई याप बुगाई के 25 से 30 दिन पर करें इसके बाद यूरिया डाल दें जैसे मैं आपको अभी बताया था दूसरी सिंचाई इसकी आप 40 से 35 दिन के वफ्था पर करें इससे अलाम आपको कोई सिंचाई करने के जरूवत नहीं होती क्योंकि यह जो फसल है किसा कारी सिंचाई ना करें हलकी सिंचाई करें ज्यादा सिंचाई ना करें या सुबा साम सिंचाई करें अगर खेत में पानी रुकदा है तो आप उसको निकाल जरूर दीजिए और खरपतवार नियंतरन भी इसमें बहुत ज़रूरी होता है किसान भायों इसमें हमें दो बार बहुछी जरूरी होता है, पहरे जो निराई-गुणाई है वाब तिन में कर लेनी है जो दूफे निराई-गुणाई है उससे 35-40 दिन में कर लेनी चाहिए, कीट और रोग नियंत्रण की बाद के सलगते है वह है प्रोह मख्षे किसन में जो प्रोह मख्षे यह सबजियों मे तो खराब कर देगा यह अंकुरान के समय ही इसमें आ जाता है और टैक करने लगती है उससे बचने के लिए आपको बुगाई के समय किसान भी अगर आपको एक खेत में कीड़े लगते हैं तो आपको बुगाई के समय 2-3 किलो थी मिट ले लेना है बीच के साथ में डाल की कुँकि इसमें जो किसान भी रोग है यह कही bahaर से नहीं आथा यह इसके बीच के अंदर ही होता है और यह इसके बीच बार न चाहिए और प्रहावित प्वूद के प्रभावित फूल होता है उसके गुच्छे लंबे और मोटे हो जाते है और जो फल किसान भय 20 Прकाटने से उससे बचने के लिए आप इसको किसान भाईयों से रहे संसे उप्चाइद करके बोएंगे तो कोई समस्या ही नहीं आएगी और जैसे ही आपकी फ़सल पाइए सर से पचाहतर दिन की आसपास होगी अलग किसमों के अनुसार आपकी फ़सल पक करके तयार हो जाएगी जब अगर आप ध्यान रखें अगर आपकी फ़सल है और बीच-बीच में कहीं सपा करें तो आपको बीच से कटाई करना सुरू कर देना है कि कई बार क्या होता है कि इन सब चीजों को किसमे होती हैं हाइब्र तो आती नहीं है बहुत सारे किसान भाई अन्न किसानों से ही लेते वह अलग-अलग होते हैं कोई पढ़ा जाता है कोई सुख जाता इस सिती में आपको बीच में कंठाई कर लेनी है और आप अगे बुगाई करें तो भीजों को छांट करके बुगाई करें और जयसे ही जो आपका देसे महने caring 75 दिन में फ़सल कंठाई की लिए तयार हो जात किसान भी यह थी प्रोस्टों मिलेट के बारे में जानकारी वीडियो कैसे लगा आपको कमेंट सेक्से में जरूर लिखिएगा खेती बाड़े वीडियो हुए ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लिजिए